Hi friend, this is Mukesh Tyagi. I want to draw your attention to one of the most important election process. मैं आपका ध्यान एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर आकर्षित करना चाहता हूँ, जिसका संबंध रखते हैं भारत के राष्ट्रपति के चुनाव से। जी हाँ, इलेक्शन कमीशन ने राष्ट्रपति के चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। 18 जुलाई को राष्ट्रपति को चुनने के लिए मतदान होगा और जरूरी होने पर 21 जुलाई को मतों की गिनती कराई जाएगी। इससे साफ है कि 21 जुलाई तक राष्ट्रपति चुनाव का परिणाम परिणाम आ जाएगा। मौजूदा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी का कार्यकाल 25 जुलाई को खत्म होगा। वहीं भारतीय संविधान के अनुच्छेद बासठ यानी कि आर्टिकल 62 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार अगले राष्ट्रपति का चुनाव मौजूदा कार्यकाल के खत्म होने से पहले होना लाजमी है। So it is very important to avoid any constitutional situation that new president should be elected before 25th July 2022. देखिए, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव आर्टिकल 55 के अनुसार अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। इसके कहने का मतलब यह है कि प्रेसिडेंट का जो चुनाव होता है वो इनडायरेक्ट होता है। इसमें जिस प्रकार से पार्लियामेंट और लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव होते हैं जिसमें वोटर्स जाकर के वोट डालते हैं, लेकिन इसमें इनडायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन होता है। इसमें एमपीज और एमएलएज आकर के वोट देते हैं। जो नॉमिनेटेड एमपीज है या एमएलएज हैं उनका इसमें वोट नहीं होता। लोकसभा और राज्यसभा में आए हुए उनका इसमें वोट होता है। ये संख्या शुरुआत में दो से दो थी। अब आप ये देखिए, जब शुरू में प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ तो बहुत इजी था इलेक्शन लड़ना। उस समय जो संख्या होती थी दो से दो थी। इसका मतलब यह हो कि राष्ट्रपति चुनाव लड़ने के लिए सिर्फ दो नॉमिनेट नॉमिनेटेड करने वाले विधायकों और दो अनुमोदक जरूरत होती थी। इस वजह से उस दौर में ये चुनाव लड़ना बहुत ही आसान था, कोई भी लड़ सकता था। करीब 20 वर्ष तक इस नियम का दुरुपयोग भी हुआ। साल 1974 में संविधान संशोधन करके दो विधायकों की अनिवार्यता को खत्म करके अब 10-10 कर दी गई। इसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में संशोधन संशोधन करके इस संख्या को बढ़ाकर 50-50 कर दिए। दोस्तों, अब चुनाव लड़ना प्रेसिडेंट के लिए कोई मामूली काम नहीं है। 50-50 की संख्या एकत्रित करना मैं समझता हूं कि बहुत ही शक्तिशाली आपका राजनीतिक प्रतिनिधित्व होना चाहिए। अब कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाहता तो यह आवश्यक है कि उसे इस चुनाव में शामिल होने वाले कम से कम 100 विधायक होने चाहिए। एक बार कुल आंकड़ों पर नजर देखें, इस लिहाज से राज्यसभा और लोकसभा सांसदों के मतों की कीमत पाँच लाख उनसठ हजार चार सौ साठ, चार सौ आठ है, माफ कीजिएगा, जबकि विधायकों के मामले में यह संख्या पाँच लाख उनचास हजार चार सौ पिचानवे पर है। ऐसे में इलेक्ट्रो कॉलेज का आंकड़ा दस लाख अट्ठानवे हजार नौ सौ तीन पर पहुँच जाता है। आप समझ सकते हैं कि कितना दिलचस्प ये इलेक्शन होता है। देखिए कैसे होती है जीत। उम्मीदवार को डाले हुए कुल वोट का पचास फीसदी और एक अतिरिक्त वोट हासिल करना होता है। इसी आधार पर प्रेसिडेंट का चुनाव होता है। अब आप देखिए, देश का मुखिया और भारत का प्रथम नागरिक होता है हमारे राष्ट्रपति। राष्ट्रपति भारतीय सशस्त्र सेना को भी सर्वोच्च कामना होती है। भारत के राष्ट्रपति लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा चुना जाता है, जैसे मैंने अभी आपको पहले कहा। भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। जी हाँ दोस्तों, पाँच वर्षों का होता है। और जो भारत के राष्ट्रपति का आधिकारिक आवास है, भारत की स्वतंत्रता से लेकर अब तक चौदह राष्ट्रपति हो चुके हैं। भारत के राष्ट्रपति पद की स्थापना भारतीय संविधान के द्वारा की गई। इन चौदह राष्ट्रपतियों के अलावा तीन कार्यवाहक राष्ट्रपति भी हुए। बता सकते हैं वो कौन-कौन हैं जो पदस्थ राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद बनाए गए। भारत में प्रथम राष्ट्रपति कौन थे आप बताइए। जी हाँ, मैं आपका उत्तर दे देता हूँ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। सात राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व राजनीतिक पार्टी के सदस्य रह चुके हैं। इनमें से छह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसका मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस, और एक जनता पार्टी के सदस्य शामिल हैं जो बाद राष्ट्र, बाद में राष्ट्रपति बने। दो राष्ट्रपति जाकिर हुसैन साहब और फखरुद्दीन अली अहमद साहब, जिनकी पदस्थ रहते हुए मृत्यु हो गई। जी हाँ, ये दो ही ऐसे राष्ट्रपति थे जिनका जब पदासीन थे उसके दौरान उनका इंतकाल हो गया। भारत के तेरहवें राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी हैं जो 25 जुलाई 2012 को भारत के राष्ट्रपति के तौर पर निर्वाचित हुए, अब हमारे बीच में नहीं रहे हैं। राष्ट्रपति रहने से पूर्व वो भारत सरकार में वित्त मंत्री थे, विदेश मंत्री थे, रक्षा मंत्री और योजना आयोग के उपाध्यक्ष रह चुके हैं। प्रणब मुखर्जी ने बहुत उच्च पद पर जाकर के और उन्होंने अपना जो कार्य निर्वाह किया, उसके बाद उनका देहांत हो गया। तो इस प्रकार से हम देखते हैं प्रतिभा पाटिल थी जो मैं समझता हूँ भारत की पहली राष्ट्रपति थी। वर्तमान में 25 जुलाई उन्नीस सौ दो हज़ार सत्रह को राष्ट्रपति का पद रामनाथ कोविंद को प्राप्त हुआ, जो भारत के चौदहवें राष्ट्रपति हैं। इससे पहले हमारे बहुत चर्चित दिलों के नज़दीक एपीजे अब्दुल कलाम साहब, जो कि बहुत ही सरलता के उदाहरण थे, उनको अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने एक ऐसा राष्ट्रपति चुना जो अभी तक उसके, उनके पद चिन्हों पर चलना आसानी नहीं, वो एक बहुत बड़े स्पेस साइंटिस्ट थे और उनको जो सपोर्ट किया था वो कांग्रेस ने भी किया था और बीजेपी ने भी किया था। तो ये एक बहुत बड़ा अपवाद था कि जहाँ पर राष्ट्रपति के ऊपर कोई चुनाव या किसी प्रकार का संकट नहीं आया, निर्विरोध चुनाया, चुना गया। अब निर्विरोध निर्विरोध चुना गया या नहीं, पर पर कांग्रेस और बीजेपी ने दोनों ने मिलकर सपोर्ट किया। राष्ट्रपति का चुनाव देखिए इलेक्ट्रो कॉलेज से होता है। राष्ट्रपति चुनाव में वोटिंग करने वाला निर्वाचन मंडल भी महत्वपूर्ण माना जाता है। लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और इसके अलावा सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य मिलकर निर्वाचन मंडल बनाते हैं। विधान परिषद के सदस्य सदस्य नहीं होते। लोकसभा और राज्यसभा में जैसे मैंने आपसे कहा नहीं होते। टोटल सात सौ छिहत्तर सांसद मनोनीत को छोड़कर और विधानसभा में इकतालीस सौ बीस विधायकों का निर्वाचन मंडल बनता है। तो अब आप समझे कि किस प्रकार से राष्ट्रपति का चुनाव होता है। जी हाँ, इस बार राष्ट्रपति का चुनाव बड़ा दिलचस्प होने वाला है और काफ़ी कैंडिडेट सामने आ रहे हैं। हर प्रकार के प्रतिनिधित्व की बात चल रही है और मैं समझता हूँ कि मोदी सरकार के अंदर जो भी राष्ट्रपति बनेगा वो एक विशाल समूह और उनका भरोसा, उनका प्रतिनिधित्व, उनकी आस्था, उनका ट्रस्ट और एक ऐसा ओजस्वी व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति बनेगा जो कि भारत की जिम्मेदारियों को समझता हो, भारत की संविधान के बारे में जिसको समझ हो, भारत में कानून कैसे तो ये तो अभी अटकलें लगाई जा रही है, कहना बहुत मुश्किल है, नाम बहुत सारे आ रहे हैं किसको राष्ट्रपति बनाया जाएगा। दोस्तों, आप भी मुझे अपने कमेंट्स में लिखिए कि किसको भारत के राष्ट्रपति बनाने की सबसे ज़्यादा संभावना है। मैं आपको राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में जब होगा उस समय भी आपको मैं इसके बारे में पूरी विस्तार से प्रणाली बताऊंगा। मैं समझता हूं कि आपको मेरा ये थोड़ा सा एक विश्लेषण, a little analysis about the presidential election, which is very, very important election for the country because he is a constitutional head. He represents, he is the sovereign commander of all the three wings of the army: defense, um, air, and, and sea. So president plays a very important role, and in terms of our defense strategy, in terms of our constitutional robustness, in terms of what kind of legislation need to be consented, not to be consented, including amnesty petition can be given by the life convict or somebody who has been given uh, the capital punishment can approach President of India for clemency, for amnesty, for uh, exoner- exonerating that person from the gallows. So President plays an important role, uh, though our constitution represents many elements of most of the constitutions across the world. No wonder so many amendments have been carried out because it reflects the aspirations of the society. Jai Hind, Jai Bharat.